तो गाईज आर उसोज वर्साइज केविन और सेमी जेंग का जो मैच है फॉर दा अंडिस्पिटेट टेग टीम चैंपरसिप जो है धी मैच आपर सेट आप हो चुका है आने वाले को इस मैट डाउन के अपिसोड के लिए तो क्या उसोज एक बाद फिर सब एपनी टैटर्स क कैप्चर कर लेंगे केविन और सेमी जेंग के अपनी टैटर्स को हारने वाले इसको लेकिए बात करेंगे कौन जीच सकता इस मैच को वह मैं आपको बताने वाला हूँ साथ ही में काफी एपोइट अपडेट से ड्रू मेकेटार और सैथ रॉलिज को लेके वीडियो को 18 अप्रेल और एक मही ठीके ना अब 18 अप्रेल को साथ एक मुझे याद निया रहा है लेकिन 18 सब्सक्राइब को साथ मैच डाउं का एपिसोड होगा और एक मही को जो रॉक एपिसोड होगा ठीक है ना तो यह जो है ड्राफ्ट की डेट निगल के आच चुकी है पहले आठ केंटार की क्या सुच्छेशन नहीं तो आपको पताइए मैंने हर वीडियो में इस बात को कवच किया है लेकिन अभी डूमेगेटार ने कुछ आउट आउस बॉक्स कर दिया हुना ने अपने ट्वीटर प्रफाइल को पूरी तरीके से ब्लैक आउट कर दिया आप देख प किया है ताकि जब रिटंग करेंगे तो हील की तरह रिटंग करने वाले तो दोनों बाते चल दीए फिलाल बाई ट्वीटर पर और दोनों इम्हें आपको बता चुका हूँ लेट सी बाई कौन सी बात सरी होती है मैं तो नहीं चाहता बिल्कुल भी के टू मेंगेंट करो ब अब ऑस्टिन थोरी का नाम कैसा आगे यह मुझे बता नहीं है पहले बता दो फिलाल यह अल्ली रिपोर्ट से तो गलत भी हो सकती है बाकी बात करोकर विनर की तो विनर में अभी भी सबसे उपर नाम जो एले नाइट का चल रहा है अब देखो एले नाइट टॉप स्टार बाके आप क्या थोर्ट से आप मुझे जरूर्द बताना नेक्स्ट रम बात करने वाले स्याथ वाकाउट के बारे में और इसको लेके एक गुड़ न्यूज आईए और गुड़ न्यूज है कि जो भी अब तक हमें पता चला था वो सब फेक है ठीक है ना कल राद को मैंने का था कि हो सकता है जो भी बाते चल दीए वह एक फेक न्यूज हो और वैसा ही हो और सुबह कुछ और भी सोर्सेश की तरफ से रिपोर्ट आईए कि स्याथ वाले यह सब जो एक छोटी से चीज को बड़ा दिखाया गया था असल में स्याथ वाकाउट नहीं किया ठीक है ना और किया भी है ना तो यासी कोई बहुत बटी टेंसर वाली बात निया आने वाले ये यह चांवर्त में तो यह अंपने ऊपना डेंड में ये यह भी जो 50-50 वाली नियूज ही है गलत भी हो सकती है लेकिन नेक्स ट्विक के स्प्मेंट डाउं के लिए गंतर का जो मैच है वो जेवे उट के साथ ऑफिसल हो चुका है और यह जो है टाइटल वाला मैच होने वाला है अब वह बात है कि हमें पता है कि गंतर जी जीतने वा जहां पर आकर एक्स्प्रेंग करने वाली कि क्यों उन्होंने बेकल लीच पर अटेक किया और यहां पर जो मैच ऑफिसल हुआ है ऑस्टिन थ्योरी वर्सेस बाबी लेश्ली का अब मुझे यह बुकिन बिल्कुल समझ में नहीं आ दी कि कहां बाबी लेश्ली और ब्रॉंस सब्सक्राइब जाना कंसिडर कर दे दरसल हॉली वूड के कुछ फिल्मों के ओफर आया है कोडी जोड्स को और कोडी जोड्स उनके साथ मीटिंग भी करते तो में भी कोडी जोड्स भी किसी मूवी में जो अपियर हो सकते है हॉली वूड में तो यह तो बिल्कुल आउट कर ली बताया था कि ऑफिसल होने वाला है और दो अफते बात के लिए यह जो है ऑफिसल हो भी चुका है और क्यूं हुआ बिकार रोमर रेज ने कहा था ठीक है अब अगर आपने यहां पर ध्यान से इस में डाउं का एपिसोड देखा होगा तो आपने चीज नोटिस कियोगी कि जब पॉल एमन कहते कर देखो भाई उसोड किसी भी हालत में टाइटस जीत के ही रहेंगे विकार ट्राइबल चीप का जो पेशन से वह लूज हो रहा है ठीक है ना तो कह तो रहे तक कैवी नोट से सैमी जेंको लेकिन उनकी जो आँख है वो थी उसोड की सेड में तो क् नहीं जीते ना तो मैं तुमारी ऐसी तैसी करने वाला हूँ और देखो ऐसा ही होने वाला है विकार उसोड जीत गए तो तो भाई ब्लेड लाइन ब्रेक अप कैसे होगे ब्लेड लाइन जो वापस साथ मा आएगी मजा तो तभी आएगा ना जब उसोड नहीं जीतेंगे रोमन और गुस्टा होंगे और यहां सर जब लाइन के ब्लेड लाइन के ब्रेक अपके शुरुआत होगी तो जो लोग यह सोचे के बाई यह पर उसोड़ एक पाद फिरसे टाइटिन टाइटस को कैप्चर कर लेंगे तो आई डोंट तिंग के ऐसा होने वाला है अगर उसों के बीच में टेंशन और बिजदा क्रियेट होगी और ब्लेड लाइन जो ब्रेकप की तरफ लीड करेगी ठीक है ना तो यह कुछ थे भाई मेरे ओपीनिस इस मैच के उपर तो और जो अपडेट आई थी वह भी मैं आपको बता दिया है बाकि आपके थौर्ट्स आप पिलाल इस वीडियो के लिए तेन में शन्ती मैं मिलता हो किसी ने वड़ो किसी ने पर साथ बैटे केर